नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है मेरे चैनल पर। और आज हम दोस्तों एक नई और सीरीज़ की शुरुआत कर रहे हैं जिसमें हम नीति आयोग द्वारा जो भी सूचकांक, जो इंडेक्स जो जारी किए जाते हैं, और अभी ये इतने इम्पोर्टेंट हो गए हैं क्योंकि आज के जितने भी समय में जो स्टेट पीसीएस या बैंक के या यूपीएस, यूपीपीसीएस या जो अदर स्टेट के पीसीएस के एग्ज़ाम हैं उनमें इन इंडेक्स के बारे में सवाल पूछे गए हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से हम इन इंडेक्स को पढ़ने वाले हैं सब एक जगह, ताकि आपकी प्रिपरेशन में आपको वो ईजी लगे और इनसे यदि सवाल आए तो वो आप कर सके, क्योंकि आपने न्यूज़पेपर या मैगजीन में पढ़ा होगा तो इंडेक्स काफ़ी बिखरे हुए हैं और अलग-अलग मंथ में अलग-अलग समय जारी किए गए हैं। हम देखेंगे कि नीति आयोग कौन-कौन से इंडेक्स जारी करता है, उसमें कौन से राज्यों का कौन सा स्थान है, कौन से इंडिकेटर्स है, क्या है, जो यूपीएससी, पीसीएस, रीट, पटवार पुलिस, एसएससी, बैंक के जो एग्जाम है उनमें आपसे ये सवाल पूछे जा सकते हैं और आप उनका सही जवाब दे पाए। शुरू करने से पहले दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हमें ये जानना है कि नीति आयोग कितने सूचकांक या कौन-कौन से प्रकार के सूचकांक जारी करता है, और इसमें हम लेटेस्ट जो सूचकांक है, ठीक है, उनमें रिपोर्ट है उनको ही पढ़ेंगे। ठीक है, देखिए सूचकांक कौन-कौन से जारी करता है। सबसे पहला जो सूचकांक है वो है SDG India Index, ठीक है, सतत विकास लक्ष्य भारत सूचकांक, ये नीति आयोग द्वारा जारी किया जाता है। दूसरा जारी किया जाता है इंडिया इनोवेशन इंडेक्स, भारतीय नवाचार सूचकांक। दूसरा स्कूल एजुकेशन क्वालिटी इंडेक्स, चौथा कंपोजिट वाटर मैनेजमेंट इंडेक्स, पांचवा जो है वो है स्टेट हेल्थ इंडेक्स, छठा है डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल इंडेक्स और सातवां जो है वो है स्टेट एनर्जी इंडेक्स। ये जो तीन और तीन छः और सात, यानी नीति आयोग जो है वो सात प्रकार के सूचकांक जारी करता है। सबसे पहले तो ये पहला सवाल ये बन सकता है कि नीति आयोग द्वारा कौन-कौन से सूचकांक जारी किए जाते हैं, या निम्नलिखित में से जैसे water composite water management index या समग्र जल प्रबंधन सूचकांक किसके द्वारा जारी किया जाता है, तो नीति आयोग द्वारा। पहले हमें इन सूचकांकों की जानकारी होनी चाहिए। आज हम इस वीडियो सीरीज में जो सबसे इंपॉर्टेंट है, ये जो है मैंने ये नीति आयोग की जो भी एनुअल रिपोर्ट आई है उसमें से ये डेटा कलेक्ट किया है मैंने, और सबसे जो इम्पोर्टेंट जो इंडेक्स है जिसका नाम है SDG India Index, सतत विकास लक्ष्य भारत सूचकांक, इसके बारे में हम पढ़ेंगे और जानेंगे, क्योंकि ये यूपीएससी में एसडीजी के अंतर्गत पूछा जा सकता है, स्टेट पीसीएस में और अदर जो एग्जाम है, भले पुलिस का हो, पटवारी का हो या बैंक का हो, तो उसमें भी इससे सवाल पूछा जा सकता है। चलिए इसके बारे में हम पढ़ते हैं।
देखिए SDG INDIA INDEX 2019, ठीक है, 2019 जो है, आप ये मत पूछिए कि ये पुराना है, पुराना नहीं, ये बिल्कुल नया है, क्योंकि ये 30 दिसंबर को ही जारी किया। 30 दिसंबर यानी कि लगभग 30 दिसंबर यानी कि लगभग जो है, लगभग आप देखोगे तो ये 2020 में जारी किया है और इसके बाद में अभी तक SDG INDIA INDEX नहीं जारी किया गया है। तो सबसे पहली बात तो ये कि सतत विकास लक्ष्य जो भारत सूचकांक है, जिसे नीति आयोग द्वारा जारी किया जाता है, और हाल ही में सतत विकास लक्ष्य भारत सूचकांक 2019 जो है वो 30 दिसंबर 2019 को जारी किया गया और यह पहली बार जारी नहीं किया, यह दूसरी बार जारी किया गया है, ठीक है। इससे पहले 2018 में आया था, 2018 में, और अब ये दूसरा है। तो पहली बात तो ये कि नीति आयोग द्वारा यह जारी किया जाता है, 30 दिसंबर 2019 को जारी किया गया और ये इसका दूसरा संस्करण ही है, यानी कि दूसरी बार इसे जारी किया गया है, ठीक है। इसमें राज्यों के साथ साथ हमारे जो यूनियन टेरिटरीज है, यानी कि हमारे जो केंद्र शासित प्रदेश है, इनको भी शामिल किया गया है। दूसरा स्टेटमेंट हमें ये ध्यान रखना है कि इसमें ना केवल राज्य शामिल है, अपितु इसमें केंद्र शासित प्रदेश भी शामिल है, लेकिन एक केंद्र शासित प्रदेश इसमें शामिल नहीं है और वो है लद्दाख, ठीक है। अभी नया जो हमारा मैप या नई जो हमारा जो एक हमारी जो भौगोलिक जो हमें परिभाषा दी गई है, उसके आधार पर भारत में 28 राज्य हैं और 9 केंद्र शासित प्रदेश है, तो उसमें लद्दाख जो है, लद्दाख शामिल नहीं है, ठीक है। बाकी 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेशों को शामिल किया गया है। अब देखिए यहाँ पर एक यूपीएससी के लिए ये एक डीप में हम जानते हैं कि जानने की कोशिश करते हैं कि 2018 में जब आपको पता है कि सतत विकास जो लक्ष्य है वो टोटल 17 है, ठीक है। एसडीजी जो इंडेक्स जो लक्ष्य है हमारे टारगेट्स है वो टोटल 17 है और उसमें भी हमने कई सारे इंडिकेटर्स जो रखे हैं वो है 169, एक सौ उन-, एक सौ उनसत्तर। तो जो 17 लक्ष्य है, अब 17 लक्ष्यों में से जब ये रिपोर्ट बनाई गई है या बनाई जा रही है तो इसमें कौन-कौन से लक्ष्यों को शामिल किया गया था 2018 में और कौन-कौन से लक्ष्यों को 2019 में शामिल किया गया था। देखिए जो 2018 का जो लक्ष्य आया था, जो 2018 का जो सूचकांक आया था, इंडेक्स आया गया था, उसमें 17 में से केवल तेरह, 17 में से केवल 13 जो है, 13 एसडीजी को ही शामिल किया गया था। कितने? ओनली 13, ठीक है, ओनली 13। और इन 13 जो, जो हमारे जो सतत विकास लक्ष्य थे उसके आधार पर, उसके आधार पर जो है वो आ, रिपोर्ट निकाली गई थी, ठीक है। इन 13 लक्ष्यों के आधार पर रिपोर्ट निकाली गई थी। लेकिन अब जो ये 2019 वाला आया है, इससे सवाल आ सकता है अब जो ये 2019 वाला जो आया है सूचकांक, इस 2019 वाले सूचकांक में 13 की जगह अब 17 में से टोटल कितने कर दिए 16, यानी कि इस बार इसमें 16 जो है सूचकांक शामिल किए गए हैं और सत्रहवें का क्वालिटेटिव असेसमेंट किया गया है। यानी कि 16 के आधार पर तो रैंकिंग निकाली गई है राज्यों की, और सत्रह का सत्रहवां जो लक्ष्य था उसका एक गुणात्मक एक परीक्षण, एक निर्धारण किया गया है, ठीक है, क्वालिटेटिव असेसमेंट किया गया है। यानी कि 16 लक्ष्यों के आधार पर तो रैंकिंग निकाली गई है और सत्रहवें को ध्यान दिया गया, सत्रहवें पर ध्यान दिया गया है, या उसकी कहीं ना कहीं उसको मेजरमेंट किया गया है एक मोटे रूप में, लेकिन उसके आधार पर रैंकिंग नहीं निकाली गई है। ये सबसे यूपीएससी के लिए ये आप ध्यान में रखिए। मुझे स्टेट पीसीएस में सवाल आ सकता है, बैंक और जो छोटे एग्जाम है उसमें तो ये सवाल नहीं आ सकता है, लेकिन ये ध्यान रखिए कि सतत विकास सूचकांक SDG INDIA INDEX 2019 जो नीति आयोग द्वारा जारी किया गया दूसरा संस्करण है, जिसे हाल ही में 30 दिसंबर 2019 को नीति आयोग द्वारा जारी किया गया है, उसमें 17 में से 16 लक्ष्यों के आधार पर 16 लक्ष्यों के आधार पर राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की रैंकिंग का निर्धारण किया गया है, लेकिन जो सत्रहवां लक्ष्य है उसका गुणात्मक परीक्षण भी किया गया है, ठीक है, ये ध्यान में रखना है। पहले जो थे सत्रह जो 2018 का था उसमें 13 जो सतत विकास लक्ष्य थे उसके बासठ सिक्सटी टू इंडिकेटर्स, ठीक है, निर्धारकों को शामिल किया गया था, 62 इंडिकेटर्स को शामिल किया गया था। लेकिन 2019 का जो सतत विकास का सूचकांक है उसमें 16 जो लक्ष्य है उसके 100 इंडिकेटर्स को शामिल किया गया है, ये ध्यान रखना है। अगर कंपेयर करें तो 2018 में पूरे भारत का जो सतत विकास लक्ष्य का जो अंक था वो था 17, वो था 17, जबकि इस बार इस वर्ष 2019 में यह तीन बढ़कर कितना हो गया है, 60। पूरे भारत का सतत विकास जो लक्ष्य है वो कितना है, 60। ये देखिए 60 है 2019 में, जबकि 2000 अगर 18 की बात करें तो वो कितना था, 17। ये ध्यान रखना है। अब एक और डीप में देखते हैं कि ये जो टोटल 16 जो सतत विकास लक्ष्यों के आधार पर रैंकिंग निकाली गई है उसमें भारत के जितने भी राज्य और केंद्र शासित प्रदेश थे उसका सबसे अच्छा परफॉर्मेंस कौन से एसडीजी में था, यानी किस क्षेत्र में वो सबसे ज़्यादा उनकी रैंकिंग अच्छी है सारे हमारे केंद्र शासित प्रदेश और राज्यों की। तो आप देखोगे कि क्लीन वाटर, स्वच्छ जल और सैनिटेशन यानी स्वच्छता के मामले में हमारे राज्यों का प्रदर्शन जो है, हमारे राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों का जो प्रदर्शन है वो काफ़ी अच्छा है, उनका परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा है।
और स्वच्छ जल और जो शौचालय है या स्वच्छता है, ठीक है, सैनिटेशन है, वो हमारा एस डी जी सिक्स है। यानी एस डी जी सिक्स में तो हमारा परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है, जबकि एस डी जी जो टू है, एस डी जी जो टू है वो टू कौन सा है, न्यूट्रिशन एंड जीरो हंगर, यानी कि पोषण और जो भूखमरी को हमें एकदम जीरो करना है, ठीक है, उसमें हमारा जो प्रदर्शन है हमारे राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों का वो बिल्कुल ही कम है, वो बहुत बिल्कुल ही कम है। तो ये भी हमें ध्यान रखना है। यानी कि आपने देखा होगा क्लीन इंडिया मूवमेंट जो चल, चल रहा है, कैंपेन चल रहा है, उसके आधार पर हम अपना कॉमन सेंस भी लगा सकते हैं कि भारत में स्वच्छता के मामले में राज्य और केंद्र शासित प्रदेश अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन भारत में अभी भी पोषण, न्यूट्रिशन और जीरो हंगर, जिसमें हम भुखमरी को समाप्त करने की ओर बात कर रहे हैं, उसमें यानी S D G six, S D G two में हमारा जो प्रदर्शन है वो काफ़ी कम है। तो ये तो हमने एस डी जी के बारे में हमने पढ़ा, एस डी जी में कौन-कौन से क्षेत्र शामिल किए गए हैं, कौन-कौन से इंडिकेटर्स है, कौन-कौन से टारगेट्स है, हमें, हमने उस, उसको देखा। अब देखते हैं कि कौन से राज्यों का प्रदर्शन इस 2019 में अच्छा रहा और कौन से केंद्र शासित प्रदेशों का प्रदर्शन अच्छा रहा। देखिए आगे बढ़ते हैं। अगर देखें तो इंडिया का स्कोर जैसे 2019 में कितना हो गया है, 60, ठीक है, ये ध्यान रखना है। 18 में कितना था तो सत्तावन। इन 60 में यदि सबसे अच्छा, ये एवरेज है, ठीक है, ये एवरेज है, यदि 28 राज्यों का एवरेज निकालोगे तो वो 60 आ जाएगा। अगर सबसे अच्छा किसी राज्य का देखें तो वो है Kerala, that is the important, ठीक है, केरला। यदि केरल के कोई विद्यार्थी अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो केरला आपका राज्य नंबर वन पर है सतत विकास लक्ष्य भारत सूचकांक एसडीजी के मामले में केरला नंबर वन पे है, हिमाचल प्रदेश नंबर दो पे है, ठीक है, जबकि तीन, देखो रैंक तीन पर कितने राज्य है तो नंबर तीन पर तीन राज्य है, 67, 67, 67, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और तेलंगाना ये नंबर तीन पर है। ये हमें तीन तक हमें ध्यान में रहना चाहिए, ठीक है, तीन पर हमें ध्यान में रहना चाहिए। ऐसे ही देखो तो राजस्थान का स्थान जो है वो दसवां आता है। यदि कोई राजस्थान से है तो उनको ध्यान रखना है कि राजस्थान का स्थान जो है वो दसवां आता है, क्योंकि ऐसा मत कीजिए सत्तावन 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 अठावन अठावन इस तरीके से आप काउंटिंग की थी मैंने, एक दो तीन पे आओगे तो दसवें स्थान पर राजस्थान है, ठीक है। तो नंबर वन पे है केरला, नंबर दो पे है हिमाचल प्रदेश। और ये भी ध्यान रखना है कि पहाड़ी जो हमारे राज्य है उसमें हिमाचल प्रदेश टॉप पर है। पहाड़ी जो राज्य है, जो हमारे जो माउंटेन जो स्टेट्स है उसमें हिमाचल प्रदेश टॉप पर है। उसके पश्चात नंबर तीन पे तीन राज्य है, नंबर तीन पे तीन राज्य है आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और तेलंगाना, ठीक है। अब आते हैं एकदम नीचे। यदि हम नीचे आए तो बिहार, बिहार जो है सबसे नीचे, सबसे खराब प्रदर्शन है वो बिहार का फिफ्टी फिफ्टी, ठीक है, बिहार का। और बिहार के बाद में यदि बिहार से थोड़ा अच्छा है वो झारखंड, और उससे थोड़ा अच्छा है अरुणाचल प्रदेश। तो ऊपर के टॉप और नीचे के टॉप, नीचे के टॉप में आप आओ तो बिहार सबसे घटिया या सबसे खराब प्रदर्शन, ठीक है, झारखंड उसके पश्चात और अरुणाचल प्रदेश उसके पश्चात तीन नंबर पर, ठीक है। तो नीचे से तीन, ऊपर से तीन हमें ध्यान रखना है और राजस्थान का स्थान जो है वो दसवां है। ऐसे दिखोगे तो आपको लग रहा होगा बहुत बड़ा, लेकिन दसवां है क्योंकि रिपोर्ट में भी लिखा गया था। और ये आप काउंट करोगे तो यहाँ पर तीन तीन राज्य एक एक रैंक पे है, ठीक है। तो ये ध्यान रखना है। यदि देखो केंद्र शासित प्रदेश हमारे कितने हैं, नौ, लेकिन यहाँ पर कितने शामिल है, टोटल आठ ही है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश के रूप में शामिल किया गया था, लेकिन लद्दाख लद्दाख को यहाँ पर शामिल नहीं किया गया है, तो इसे भी आप ध्यान में रखिए, ठीक है। आपसे सवाल पूछा जा सकता है। केंद्र शासित प्रदेशों में चंडीगढ़ जो है, चंडीगढ़ का स्थान सबसे अच्छा था, ठीक है। आप दिल्ली मत लगाइए, केंद्र शासित प्रदेशों में दिल्ली हालांकि बहुत बड़ा है और वहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर भी बहुत अच्छा बना है, लेकिन कॉमन सेंस के आधार पर हमें दिल्ली को सिलेक्ट करने की बात हमारे मन में आएगी, लेकिन हमें ध्यान रखना है कि चंडीगढ़ को आप ऐसे याद रखिए कि चंडीगढ़ जो है वो वेल डेवलप्ड सिटी है, गार्डन ग्रीनरी वगैरह बहुत अच्छी है। तो चंडीगढ़ जो है वो सतत विकास लक्ष्य के मामले में बहुत अच्छा यूनियन टेरिटरीज है। और दूसरे नंबर पर पुदुचेरी है, ठीक है, पुदुचेरी है। जबकि खराब प्रदर्शनों में देखें तो जम्मू एंड कश्मीर है। हालांकि अब क्या है, अब नया केंद्र शासित प्रदेश बना है, जो भी इंडिकेटर्स हो गए, लेकिन जम्मू एंड कश्मीर जो है वो यूनियन टेरिटरीज में सबसे निचले स्तर पर। हमारा कॉमन सेंस यहाँ पर उपयोग या नहीं होता है, लेकिन हमें ध्यान रखना है कि जम्मू एंड कश्मीर जो है वो सबसे निचले स्तर पर है। तो दोस्तों आज जो हमने आज हमने क्या पढ़ा है, मैं रिकॉल करते हैं वापस कि सतत विकास लक्ष्य भारत सूचकांक 2019 हमने पढ़ा है। ये दो इससे पहले 2018 में आया था, ये 2019 यानी ये दूसरा संस्करण है, नीति आयोग द्वारा जारी किया जाता है। इसमें 28 राज्य शामिल किए गए हैं, जबकि 8 केंद्र शासित प्रदेश शामिल किए गए, लद्दाख को शामिल नहीं किया गया है। 2018 में 2018 में 13 एसडीजी को शामिल किया गया था, जबकि 2019 में 16 एसडीजी के आधार पर रैंकिंग निकाली गई है और एक एसडीजी जो सत्रहवें नंबर का है उसका क्वालिटेटिव असेसमेंट यानी गुणवत्ता का निर्धारक भी उसका किया गया है। 2018 में बासठ इंडिकेटर शामिल किए गए थे, इस बार हमने 100 इंडिकेटर शामिल किए गए हैं, शामिल किए हैं, ठीक है। दूसरी बात ये कि जितने भी हमारे राज्य हैं उनका जो परफॉर्मेंस सबसे अच्छा है उस उनमें उनका एक क्लीन वाटर और सैनिटेशन है, स्वच्छ जल और सैनिटेशन में वो बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं। लेकिन जो भूखमरी है, जो हंगर है, जो न्यूट्रिशन की समस्या है, उसमें वो बहुत गंदा परफॉर्मेंस कर रहे हो या उनका परफॉर्मेंस अच्छा नहीं है। यदि हम राज्यों की बात करें, 28 राज्यों में केरला नंबर वन पे है और 28 राज्यों में ही बिहार सबसे नीचे है। राजस्थान का स्थान जो है वो दसवां है। और यदि हम केंद्र शासित प्रदेशों में बात करें तो चंडीगढ़ सबसे ऊपर है और जम्मू कश्मीर सबसे नीचे है। दोस्तों आप मेरे साथ बने रहिए, हम और हमारे जितने भी जो इंडेक्स है उनको हम पढ़ने वाले हैं। और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। मैं कोशिश करूंगा कि आपकी प्रिपरेशन में आपकी मैं मदद कर सकूं, आपका एग्जाम क्लियर हो सके, ठीक है दोस्तों। ये मेरी कोशिश रहेगी, छोटी कोशिश रहेगी, लेकिन कहीं ना कहीं भूमिका अदा कर पाऊँ। धन्यवाद आपका।